Welcome back नाज़रीन, आप देख रहे हैं जी गुड मॉर्निंग SafeCity. नाज़रीन, बेटियां माँ बाप का मान होती हैं, लेकिन हमारी सोसाइटी कुछ ऐसे स्टीरियोटाइप हैं, कहा यह जाता है कि जो काम बेटे कर सकते हैं वो बेटियां नहीं कर सकती। आज हमारे साथ ऐसी एक बाहिम्मत खातून मौजूद है जिन्होंने इस स्टीरियोटाइप को ब्रेक किया कि ऐसा बिल्कुल नहीं है, जो काम हमारे बेटे कर सकते हैं वो हमारी बेटियां क्यों नहीं कर सकती, हमारी बहनें क्यों नहीं कर सकती हैं। बात करेंगे जी, आज हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं KhadeejaRehan, international hockey hockey player भी हैं, इसी के साथ साथ अपने वालिद का फैमिली जो बिज़नेस है उसको भी चला रही हैं। किस तरह से वो उस फैमिली बिज़नेस को चला रही है और क्या काम है जो वो ख़ुद कर रही हैं, वो हमारी फीमेल Entrepreneur हैं, उनको प्रोग्राम में वेलकम कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम खदीजा, कैसी हैं आप?
वालेकुम सलाम। जी अल्लाह का शुक्र।
खदीजा, सबसे पहले मुझे बताएं कि मैंने अभी अभी वो ब्रेक नहीं किया कि आप काम करती क्या हैं, क्या आपके फादर का बिज़नेस है। सबसे पहले नाज़रीन को ये बताएं कि आप क्या क्या बिज़नेस है जिसको आप चला रही हैं।
मेरा बेसिकली मोबाइल्स का बिज़नेस है, होलसेल, सेल परचेज़ और आईफोन से रिलेटेड सारा ओवरऑल बिज़नेस है, जिसके अंदर सारे सॉफ्टवेयर्स भी हैं और हर चीज़ मौजूद है।
ठीक है, सही, ठीक है। तो आप मतलब खुद शॉप पे बैठते हो वालिद के साथ या फिर अकेले भी इस शॉप को चला लेते हो, अगर वालिद का कोई पे डिपेंड करना नहीं पड़ता, इस हवाले से भी मुझे बताओ।
बेसिकली जब मैंने स्टार्ट लिया था तब मुझे अपने फ़ादर के साथ ही वहाँ पे बैठना पड़ा था, क्योंकि आसपास सोसाइटी इस तरह की है हमारी कि वो इस चीज़ को पहले एक्सेप्ट नहीं करती कि इतने लड़कों में एक लड़की आकर जो है ना वो बैठ जाए।
बैठ गई है।
लेकिन आहिस्ता आहिस्ता जैसे जैसे टाइम पीरियड गुजरना शुरू हुआ तो फिर वो ओवरऑल सेटअप मेरे अंडर आ गया, फिर मैं ही अकेली उस चीज़ को हैंडल वहाँ पे करना मैंने शुरू कर दिया।
अच्छा, मतलब माशाअल्लाह आप अकेले ही आप उस शॉप पे चलाते हो। वैसे मार्केट में आसपास कहीं कोई ख़वातीन कम-ओ-बेशी नज़र आती हैं। ये जो हमारा एक कॉन्सेप्ट है सोसाइटी का कि जब मोबाइल शॉप है तो ठीक है वालिद को भेज दो, भाई को भेज दो, अमूमन हम ख़वातीन नहीं जाती हैं मोबाइल शॉप्स पे।
ऐसे ही
तो बाकी आसपास भी किसी और शॉप पे कोई ख़ातून है जो इस तरह से शॉप को रन कर रही है या पूरी मार्केट में आप अकेली ख़ातून हैं वहाँ पे?
नहीं, बेसिकली इस पूरे फील्ड के अंदर मैं फ़र्स्ट ऐसी फ़ीमेल थी जिसने जो है ना इस फील्ड के अंदर स्टेप रखा था।
ठीक है।
मेरे फादर ने मुझे कहा कि बेटियां हर काम कर सकती हैं, जब आपने एजुकेशन ली है तो ठीक है आप अपना बिज़नेस रन करो।
बिल्कुल।
तो उन्होंने मुझे मोबाइल पहले तो मुझे तो उन्होंने सिखाया, फिर उन्होंने मेरे लिए एक शॉप बना के दी मुझे कि अब आप जो है ना वो मार्केट में जाओ, बैठो, लोगों से डील करो ताकि आपको पता चले कि दुनिया क्या है।
ठीक है। अच्छा, ज़बरदस्त। ठीक है।
तो उसके बाद जो है ना मैंने उस फील्ड के अंदर, उस मार्केट में अपना स्टेप रखा था। लेकिन ये है कि आज जितने भी यहाँ पे सब हैं ही लड़के, मतलब इस फील्ड में आप समझ लें 98% लड़कियाँ तो कोई 2% फीमेल होंगी।
हम्म। सही।
तो इसको सबसे पहले डील करना सबसे टफ था, क्योंकि यहाँ पे हर हमारे जो माशरा है ना, यहाँ पे हर लड़के को ये होता है कि कोई लड़की आई है चलो हम जो है ना इससे अंडरस्टैंडिंग क्रिएट करें, लेकिन ऐसा नहीं है।
हम्म। हम्म।
जो मजबूत रह जाती हैं वो कामयाब हो जाती हैं।
अच्छा खदीजा, सबसे पहला हर्डल क्या फेस करना पड़ा, सबसे पहली मुश्किल क्या लगी जब आके बैठी, जब मैं आपको एहसास हुआ कि शायद मैं गलत जगह पे आ गई हूँ, मुझे वापस चले जाना चाहिए, वो क्या स्टेप था, वो क्या प्रॉब्लम थी, हर्डल थी जो आपने पहली फेस की?
एक्चुअली लोगों का रिएक्शन वही सबसे मेन चीज़ होती है, वही मेन हर्डल जो है ना वो क्रिएट करते हैं आपको किसी भी फील्ड में हो।
सही।
लेकिन यहाँ पे जो आसपास बैठे हुए लोग होते हैं उनकी नज़रें, उनके रिएक्शंस, यही सबसे बड़ी चीज़ होती है। लेकिन मुश्किल आई, मैंने थोड़ा सा इस चीज़ पे किया भी कि मुझे स्टेप बैक होना चाहिए, लेकिन मेरे जो है ना वो पेरेंट्स ने मुझे कहा, मेरे भाई ने कहा कोई बात नहीं, या अगर तुम इसको आज फेस नहीं करोगी तो कल कैसे किसी भी फील्ड के लिए तुम स्टैंड हो सकती हो।
सही।
तो वो मेरे साथ खड़े होके उस चीज़ को डील करते थे बाकायदगी जैसे कि नहीं भाई आप मुकाबला करो, बोलो, और वो मुझे जो है ना वो इस वजह से यहाँ तक मैंने अब तक माशाल्लाह अपने आप को पहुँचा दी उनकी वजह से।
अच्छा, भाई भी हैं, बड़े भाई हैं और उन्होंने फुल सपोर्ट किया आपको फादर के साथ साथ।
जी, बड़े भाई हैं। जी बिल्कुल, फुल सपोर्ट किया उन्होंने फादर के साथ, बिल्कुल।
ये चीज़ भी नाज़रीन बड़े कम देखने में मिलती है कि हमारे यहाँ अक्सर ये होता है कि अगर ख़वातीन या जैसे बच्चियाँ हैं, भाई नहीं हैं, तो वह इस किस्म के कामों में आगे आती हैं, लेकिन माशाअल्लाह भाई भी हैं और फुल सपोर्ट कर रहे हैं। ज़्यादा इंटरेस्टिंग चीज़ है और बहुत अच्छी चीज़ है, एक मोटिवेशन है तमाम देखने वाली बच्चियों के लिए, स्पेशली भाइयों के लिए भी, कि बहनों को सपोर्ट करें ताकि वो हर फील्ड में आगे जाके अपना मकाम बना सकें।
बिल्कुल बिल्कुल ऐसे ही है। बिल्कुल ऐसा ही बेस काम था तो था ही मेरे भाई का और फादर का।
हम्म।
तो फादर ने मुझे पहले सिखाया, उसके बाद मुझे मुकम्मल ट्रेन करने वाला मेरा भाई ही है।
अच्छा।
उन्होंने मुझे ट्रेन किया, मुझे डीलिंग सिखाई, मुझे रेट्स के इंफॉर्मेशंस, मॉडल्स, बहुत कुछ है इसके अंदर, सॉफ्टवेयर्स तक उन्होंने मुझे सिखाए कि फ़ोन में कैसे करने हैं अपडेट।
हम्म। हाँ, यहाँ मैं आपसे यही पूछूंगी, मेरा अगला क्वेश्चन भी आपसे यही था कि क्या क्या काम है जो आप कर लेते हो शॉप पे, क्या क्या चीज़ें हैं जो आप कर लेते हो?
अ, हमारी ओवरऑल मोबाइल फील्ड से रिलेटेड हर चीज़ अवेलेबिलिटी है, एसेसरीज हो गई, मोबाइल्स हो गए, सॉफ्टवेयर जो मेन होता है वो हर किसी का हुनर नहीं होता उसमें, वो सॉफ्टवेयर्स हम कर लेते हैं, मतलब हर तरह की चीज़ की जो है ना रिलैक्सेशन है मतलब।
सही। हम्म। मतलब थोड़ी बहुत रिपेयरिंग से लेके सॉफ्टवेयर अपग्रेडेशन तक हर काम जो है वो KhadeejaRehan सारे काम कर लेती हैं।
जी बिल्कुल ऐसा ही है, और इसके पीछे अ, मेरे भाइयों का ही हाथ है, उन्होंने ही मुझे जो है ना मोटिवेट, बिल्कुल ऐसा ही है।
सही। सारा क्रेडिट भाइयों को दे रही हैं आप। हम्म।
देखिए ना, अगर भाई ना होते या फादर ना स्टैंड लेते तो मैं भी शायद इस मुकाम पे ना पहुंचती, उनकी वजह से।
सही। अच्छा, अब मुझे ये बताओ कि टेक्नोलॉजी चेंज होती रहती है दिन ब दिन, नए से नए मॉडल, नई से नई चीज़ें, इस हवाले से फिर कोई ट्रेनिंग लेती हो या फिर खुद से ही चीज़ों को एक्सप्लोर करती हो, किस तरह से सीखती हो कि अब ये ये चीज़ मार्केट पर नई आई है तो मुझे भी उसके स्टैंडर्ड को मीट करना है, उसके अकॉर्डिंगली चलना है, इसको कैसे देखती हो फिर?
एक्चुअली <clears throat> हमारे यहाँ पे तो day by day technology change होती है, लेकिन आपको अ, कोई इस चीज़ इस चीज़ को सिखाने वाला तो कोई नहीं होता, आपको खुद एक्सप्लोर करना पड़ता है कि वो क्या टेक्नोलॉजी है और हमने इसको कैसे सीखे, आगे सेल आउट भी करना है उस प्रोडक्ट को, तो वो हमें खुद अपने बाय ऑन हमें इस चीज़ को करना।
बिल्कुल ऐसे ही है। हम्म। मतलब खुद सीखना है कि प्रोडक्ट को बेचना कैसे है।
हाँ जी बिल्कुल ऐसा ही।
हम्म।
सबसे मेन तो यही होता है कि हम डिस्प्ले तो कर देते हैं, लेकिन चीज़ को सेल आउट करना सबसे मेन वो हमारी मुश्किल काम होता है, वो कन्विंस करना होता है।
मुश्किल काम है। सही।
तो असल चीज़ जब हमें उस चीज़ की नॉलेज होती है तो तब हम उस चीज़ को इजीली सेल आउट कर सकते हैं उस प्रोडक्ट को।
सही। तो फैमिली की तरफ से भी पूरी सपोर्ट रही और अभी अब अब जो पहले आप ज़्यादा हर्डल फेस कर रहे थे, जैसे आपने बताया कि सबसे पहली चीज़ जो मुझे फेस करनी पड़ी वो लोगों की नज़रें थी या वो सारी क्वेश्चंस थे कि खातून यहाँ पे क्या कर रही है।
बिल्कुल।
तो अब कितना अरसा हो गया आपको शॉप को चलाते हुए और इस वक्त क्या आप कह सकते हो कि कितना क्या नज़रिया बदला लोगों का, या अभी भी वही सारी चीज़ें आप फेस कर रहे हो?
नहीं, अब मुझे ऑलमोस्ट सेवन एट इयर्स हो गए हैं इस फील्ड में।
अच्छा, ज़बरदस्त।
तो अब लोगों का काफ़ी हद तक नज़रिया बदला है। इवन मैं अपनी फ्रेंड्स, फीमेल फ्रेंड्स को भी इस फील्ड में लेकर आ कि आप आए मेरे साथ मिलकर हम जो है ना वो इस काम को लेकर चलते हैं।
अच्छा। मतलब अब ये कहा जाए कि सोसाइटी ने खदीजा को एक्सेप्ट कर लिया है, उस सब लोगों ने एक्सेप्टेंस आपने अपनी बना ली।
लोगों के है ना वो भी। बिल्कुल ऐसा ही बनानी पड़ती है, करते नहीं है लोग, आपको बनानी पड़ती है, एफर्ट करनी पड़ती है, उस पर आपको बहुत ज़्यादा मार खानी पड़ती है, फिर कहीं जाकर आपके एक पॉइंट पे जाके आप सेटिस्फाई होते हैं कि आप।
एफर्ट करनी पड़ती है। अच्छा, इन सात आठ साल की जर्नी में कभी ऐसा महसूस हुआ कि अब मुझसे नहीं होगा, मेरी बस होगी, या फादर को कह दिया या वालिद साहब को या भाई को कह दिया कि अब मैं बैक ऑफ कर रही हूँ, अब मुझे घर पे रहना है, मज़ीद मैं फेस नहीं कर सकती इस सिचुएशन को, कभी ऐसा हुआ?
नहीं, ऐसा नहीं हुआ। एक्चुअली जब आप एक फील्ड में आगे बढ़ रहे होते हैं ना तो फिर आप बैक ऑफ होने का चांस नहीं लेते।
कश्तियाँ पिछली जला दी थी कि मुझे यही करना है।
आ, वो यही करना है। अब आ, शायद मैं कहीं ना कहीं थोड़ा सा बैक ऑफ का चांस ले लेती।
सही।
आ, मेरे फादर जो मेन मेरा सपोर्ट है, उनको लास्ट टू इयर्स पहले हार्ट अटैक हुआ था, उनका बाईपास हुआ था, जिसकी वजह से वो मुझे बिल्कुल भी बैक ऑफ करने का कोई चांस नहीं मिला।
अच्छा। हम्म।
तो मैंने उनको कहा कि आप इसी से परेशान हो या आपकी बेटी, आप पहले वो मेरे साथ खड़े हुए, तो अब मेरा टाइम था उनके साथ खड़े होने का।
बहुत खूब, ज़बरदस्त।
तो मैंने उनका बिजनेस कहीं पे भी बंद होने की कोशिश नहीं की, तो मैं इसको आगे होने दिया ही नहीं बिल्कुल।
होने दिया ही नहीं। बिल्कुल।
और मैं जो है ना वो इस चीज़ को अभी भी आगे अल्हम्दुलिल्लाह लेकर चल रही हूँ और आगे भी लेकर चलती रहूँगी इंशाअल्लाह।
इंशाअल्लाह। खदीजा, आप मेरी देखने वाली तमाम ख़वातीन के लिए, मुझ समेत हम सब के लिए एक रोल मॉडल हैं कि एक ऐसा काम जो कि शायद तसव्वुर नहीं किया जा सकता कि ख़वातीन ये काम भी कर सकती हैं, पब्लिक डीलिंग, शॉप्स पे, क्योंकि अगर हम यूरोपियन कंट्रीज़ में देखें तो ये तो बहुत एक नॉर्मल चीज़ है, लेकिन जैसे पाकिस्तान जैसे कंट्री में इस तरह का स्टेप लेना और फिर उस चीज़ को आगे लेके भी चलना, ये बड़ी एक ज़बरदस्त बात है। मुझे बहुत अच्छा लगा आपसे मिल के। मेरे देखने वाली तमाम ख़वातीन को मैसेज क्या देना चाहोगी, क्या मोटिवेशन देना चाहोगी कि अपने आप पे सेल्फ बिलीव कितना ज़रूरी है, ख़ुद पे आप यकीन कर लें तो आप हर मुश्किल को पार कर लेती हैं, स्काई इज़ द लिमिट, तो क्या कहना चाहेंगे आप?
बेसिकली देखिए, ऊंच नीच ज़िंदगी का हिस्सा है। आप जिस फील्ड में जाते हैं गलतियां हर इंसान से होती हैं, तो आपको गलती करने के बाद ये नहीं सोचना चाहिए कि मैं तो अब इसके बाद कुछ कर ही नहीं सकती या मैं लोगों को फेस नहीं कर सकती।
बिल्कुल।
हम सब कुछ कर सकते हैं, हम गलती, क्योंकि हर कोई हर किसी इंसान से गलती होती है।
ऐसे ही है।
तो जब तक हम खुद पे ट्रस्ट नहीं रखेंगे, खुद पे बिलीव नहीं रखेंगे, तो हम तब तक कुछ भी नहीं कर सकेंगे। तो इसके लिए सबसे मेन जो पॉइंट है ना वो यही है कि आपको खुद पे स्टैंड होना चाहिए, क्योंकि देखिए स्पोर्ट फैमिली की होती है तो कोई लड़की फील्ड में आती है, जब वो आ जाती है तो उसको अपने आप पे इतना ट्रस्ट होना चाहिए कि मैं ये कर लूँगी या मैं कर सकती हूँ या मैं कर जाऊँगी।
ऐसे ही है, बिल्कुल ऐसे है। या एक दफ़ा अगर मैंने बैक ऑफ कर लिया तो हो सकता है कि बहुत सी और ख़वातीन जो इस फील्ड में आना चाहती हूँ वो भी हिम्मत हार जाएँ कि ये नहीं चल सकी तो मैं कैसे चल सकूँगी ना, रिस्पॉन्सिबिलिटी ज़्यादा हो जाती है आपके ऊपर,
जी बिल्कुल ऐसा ही है, बिल्कुल ऐसा ही है। यही मैंने आपको कहा कि बैक ऑफ कर गई तो बाकी आने वाले लोगों के लिए मुश्किल है, या जो हमें इस टाइम हर्डल क्रिएट कर रहे हैं उनके लिए आसानी है कि वो किसी को भी इजीली अपने रास्ते से हटा सकते हैं।
आसानी हो जाएगी।
यही एक्चुअली होता है।
एक्चुअली इस फील्ड में कंपटीशन बहुत है, ये कंपटीशन वाली फील्ड है, तो यहाँ पे जो है ना हम किसी अ, से भी इजीली जो है ना वो डील करना आसान नहीं है।
हम्म। ऐसे ही है।
और इस कंपटीशन को आपको चैलेंज बन लेकर जो है ना वो चलना पड़ता है।
आगे चलना है।
और स्पेशली एक Sports गर्ल के लिए तो ये बहुत ज़्यादा <laughs> चैलेंजिंग पॉइंट होती है कि उसको हर हाल में जीतना ही होता है हर चैलेंज।
हम्म, बिल्कुल। हम्म, ऐसे ही है।
तो बस यही है कि अपने आप पे ट्रस्ट सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है।
अपने आप पे ट्रस्ट करें और मोटिवेशन को लेकर चलते रहें तो आप हर मैदान में कामयाब हो सकती हैं।
सब बिल्कुल ऐसे ही है, कामयाब हो सकते हैं।
Thank you so much Khadeeja, आपकी कीमती वक्त का बहुत शुक्रिया।
Thank you.
नाज़रीन, जैसा कि KhadeejaRehan ने बताया, ऐसी बहुत सी हमारी ख़वातीन हैं जो कि हर फील्ड में अपना, अपनी कामयाबी के साथ, अपनी हिम्मत के साथ, अपनी सलाहियतों का लोहा मनवा रही हैं और अपना काम करके दिखा रही हैं। हो सकता है आप भी उनमें से कोई एक हो। एक थोड़ी सी कोशिश की ज़रूरत है, इत-, इतनी छोटी सी हिम्मत की ज़रूरत है। हिम्मत कर लीजिए, आप कर सकती हैं। हम सब वो हर काम कर सकती हैं जिसका हम ख्वाब देखती हैं। ख्वाबों को टूटने मत दीजिए। आप सब, हम सब मिलके इस मुल्क की, और वैसे भी तो फिफ्टी परसेंट ख़वातीन, मोर देन फिफ्टी परसेंट ख़वातीन जो है, मतलब ख़वातीन है इस मुल्क में, ये जो हम-, हमारी आबादी है इसका एक बड़ा हिस्सा है हम सब ख़वातीन। अगर हम घरों में बैठ जाएंगे तो कैसे मुल्क की तरक्की में अपना किरदार अदा कर सकते हैं, ये मुल्क पाकिस्तान तरक्की कर सकता है। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। Let's take a break.